कुछिशन नंबर 27 को देखते हैं यह भी बड़ा इजी सावाल है बढ़ तफ नहीं है करते हैं यह पार्टिकल मुविंग अलोंग X-axis has acceleration f at t equals to t given by f equals to f naught 1 minus t by t where f naught and t are constant the particle at t equals to 0 has 0 velocity in the time interval between t say 0 t equals to 0 and the instant when f equals to 0 the particle's velocity vx okay हम कहते हैं dv by dt इसको acceleration लिख सकते हैं तो मैंने कहां f naught 1 minus t by capital T into dt 0 से लेकर के v और यह 0 से लेकर के t यह वी इक्वाल्स टू एफ नॉट 1 अपनॉट तो constant है हम इसको integrate करना चाहते हैं तो यह कितना हो जाएगा 1 को यह t हो जाएगा minus of t square by 2t हो जाएगा और यह कहां से कहां तक 0 से लेकर के capital T तक क्यों क्यों क्योंकि इसमें question में दे रखा है कि 0 has 0 velocity in है न क्योंकि capital T तक ही जाएगा तो इसको differentiate velocity निकालेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि वेन अपको जीरो अना टाइम इंटर्वल विट्यूइन एफ इसको जीरो एफ इसको जीरो पर आप देखेंगे तो टी को स्थी आजाएगा तो वही मैंने रखा है यह से लेकर कि capital टी तो वी को स्थिटना हो गया F नॉट at t minus t square by 2t so t by 2 कितना हो गया f0 t by 2 f0 t by 2 ठीक है f0 t by 2 option c is the correct answer of this question